Hello students and welcome back to I C T channel. आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की वर्कशीट नंबर थ्री डिस्कस करेंगे, जो कि बारह अप्रैल यानी मंडे की वर्कशीट है और यह क्लास सेवन के स्टूडेंट्स के लिए है। तो आज की वर्कशीट का सब्जेक्ट है सोशल साइंस ज्योग्राफी। तो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि चैनल पे आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की वर्कशीट। तो सबसे पहले वर्कशीट में यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है, नेम ऑफ the student, और फिर यहाँ पे आपको अपनी क्लास टीचर का नाम लिखना है। तो ये है आपकी वर्कशीट। तो हम सीधे चलेंगे वर्कशीट से क्वेश्चन आंसर्स की ओर। तो सबसे पहले वर्कशीट में आपको यहाँ पे कुछ पिक्चर्स दिए हुए हैं जिसको आपको बताना है कि वो वाटर बॉडीज का कौन सा फॉर्म है। Identify the following water bodies. तो यहाँ पे पानी का ही रूप दिखाया गया है, तो आपको बताना है वो कौन सा फॉर्म है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको बर्फ दिख रहा है, तो ये है ग्लेशियर्स। सेकंड में ये है रिवर यानी नदी। थर्ड है ये वेव्स दिख रहे हैं, तो जो वेव्स है वो सी में आते हैं यानी ये समुद्र है, सी। थर्ड है वाटरफॉल यानी ये झरना है पानी का। फिफ्थ है हमारा लेक। लेक यानी झील या पॉन्ड जिसको बोलते हैं, जो छोटा सा पानी का पॉन्ड होता है। फिर अगला है कैनल। कैनल यानी ये लंबा सा ऐसा नहर बोलते हैं इसे, वो होता है canal. Next question is where and in what form have you seen water, write about it. तो आपको बताना है कि आपने वाटर के किस फॉर्म को देखा है और कहाँ देखा है, आपको उसके बारे में लिखना है। I have seen water in the form of river when I had visited my grandma's house. Also in Puri beach Odisha I had seen water in the form of sea. तो यहाँ पे हमने क्या लिखा है कि मैंने जब मैं अपने ग्रैंडमा अपने नानी या दादी के घर जब मैं गया था तो वहां पे मैंने नदी देखी थी, और साथ ही साथ जब हम पुरी बीच उड़ीसा गए थे घूमने के लिए तो वहां पे भी मैंने समुद्र देखा था। तो बच्चों अगर आपने इसके अलावा आप किसी और स्थान में कोई और प्लेस में अगर आप घूमने गए हैं और आपने कोई और फॉर्म ऑफ वाटर देखा है, यानी अगर आपने कोई वाटरफॉल देखा है या आप कोई बर्फीले जगह पे घूमने गए थे और आपने ग्लेशियर देखा है या फिर आपने कोई पॉन्ड या नहर देखी है, कैनल देखा है, तो वो भी आप यहाँ पे आंसर में लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, do you think water is essential for all living organisms, give reasons. तो यहाँ पे आपको बताना है कि आपको क्या लगता है कि जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है यानी जो भी जीव है, क्या उनके लिए पानी जरूरी है, और अगर हाँ तो आपको रीजंस बताना है। तो ये तो जरूरी है बिल्कुल। आंसर हो जाएगा yes, water is essential for all living organisms as they need water to survive. They need water for respiration process, transportation of food and bodies and for all cellular processes. जो भी जीव होते हैं, जो भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, उनके लिए पानी जरूरी है क्योंकि उन्हें पानी ही है जो जिंदा रखता है, जो उन्हें जीवित रखता है। उन्हें पानी किस लिए चाहिए होता है? रेस्पिरेशन प्रोसेस, यानी जब जो उनके बॉडीज के अंदर जो रेस्पिरेशन की जो प्रक्रिया होती है या जो खाना ट्रांसपोर्टेशन होता है, आप खाना खाते हो फिर खाना पानी के थ्रू ही आपके बॉडी में ट्रेवल करता है। और साथ ही साथ जो भी जैसे सेल ब्रेक डाउन होते हैं एनर्जी रिलीज होती है, जो भी प्रोसेसेस होते हैं बॉडी में, वो सबके लिए पानी ही रिस्पॉन्सिबल है। पानी की हेल्प से ही ये सारी प्रोसेसेस हमारे बॉडी के अंदर होती हैं। तो इन सब के लिए पानी जो है बहुत ही जरूरी है। तो water is essential for all living organisms. तो बच्चों इसी के साथ आज की ये वर्कशीट यहाँ पे समाप्त होती है। तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही। अगर आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक बटन को जरूर दबाएं और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने सारे फ्रेंड्स के साथ भी जरूर शेयर करें। और अगर अब तक आपने ict channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप यहाँ जाकर के चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके साथ ही साथ आप बेल आइकन को भी दबाएं और ऑल सेलेक्ट करें, जिससे कि वीडियोस जिससे कि चैनल पे अपलोड होने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन, इसका मैसेज आपको फोन पे मिल जाए। और इससे क्या होगा, जैसे ही वीडियोस अपलोड होंगी आपको फोन पे मैसेज आ जाएगा और आपको यूट्यूब में जाकर के किसी भी वीडियो को सर्च नहीं करना पड़ेगा। आप डायरेक्टली अपने मैसेज के द्वारा लिंक को क्लिक करेंगे और वीडियोस ओपन हो जाएंगी। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं मिलूंगी आपको अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care, stay safe and have a nice day.